Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Onward Technologies की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। साथ में कंपनी की ओर से five rupees per equity share का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है और इसमें कंपनी का जो अप्रूवल होगा एनुअल जनरल मीटिंग में किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। और गाइस पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। लैक्स में नंबर से इनकम 121.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 116.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 121.8 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला, वो भी 69 लैक्स का, सॉरी 59 लैक्स का, जबकि एक्सपेंस हुआ 112 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 107 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 109.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9.8 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 12 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी डाउन है। और नेट प्रॉफिट 6.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 6.7 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 7.2 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। EPS two point nine one rupees का quarter on quarter year on year दोनों में फॉल होती हुई नजर आ रही है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो एवरेज है, क्योंकि ईयर ऑन ईयर के इनकम में डाउन है और profit quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें 479.6 करोड़ का इनकम है, जबकि 23 में 444 करोड़ का इनकम था। इनकम में तो अगर देखा जाए तो यहाँ पे इंक्रीज किया, लेकिन एक्सपेंसेस हुआ 434.5 करोड़ का, 23 में 426 करोड़ का एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 45 करोड़ का, 23 में 18 करोड़ का इंक्रीज देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट 33.9 करोड़ का, 23 में 11.4 करोड़ का इंक्रीज है। EPS 14.81 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। मैं अगर सेगमेंट वाइज बात करें तो यूएसए, यूरोप, अदर्स, इन तीनों से ज्योग्राफी से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। क्वार्टर एंडेड में ईयर ऑन ईयर में डाउन है, लेकिन फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इंक्रीज किया। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए ना तो एवरेज है, क्योंकि प्रॉफिट बहुत बुरी तरह से गिरावट देखने को मिल रही है। स्टैंडअलोन रिजल्ट्स में इनकम है 92.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 88.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 90 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 84.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 78.8 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 78.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9.5 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 11.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 8.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। EPS two point six two rupees का quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिल रही है। तो कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाएगा तो यहाँ पे प्रॉफिट जो है बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। इनकम भले इंक्रीज है, लेकिन प्रॉफिट में बहुत बुरी तरह से क्रैश किया है और वो भी गाइस क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में सिर्फ इंक्रीज हुआ है, ईयर ऑन ईयर में तो अभी भी डाउन ही देखने को मिला है। अगर हम इसके शेयर की बात करेंगे तो कंपनी का जो शेयर है फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ पे आज ट्रेड कर रही है और कंपनी जो है रिजल्ट टू ट्वेंटी में इसके रिजल्ट आए थे, जीरो पॉइंट सेवन फोर परसेंट का माइनर से इंक्रीज किया है। वन मंथ में नाइन टेन परसेंट का लॉसेस है, सिक्स मंथ्स में अगर देखा जाए ट्वेंटी परसेंट का लॉस है। गाइस वो कंपनी बहुत बड़ा लॉस देखने को मिला है। और अगर आप इसमें रिजल्ट देखिए तो रिजल्ट उतना अच्छा पेश नहीं कर, आप इसमें एंट्री करना चाह रहे हैं तो वेट कीजिए, क्योंकि कंपनी का शेयर ऑलरेडी डाउन में तो है लेकिन रिजल्ट उतना अच्छा पेश नहीं किया, इसलिए इस कंपनी के शेयर में आज भी डाउन होने के चांस है। क्योंकि देखिए एक बहुत ही सडन बूस्ट तो हुआ था लेकिन उसके बाद वापस से फॉल देखने को मिला है। कंपनी रिजल्ट आते ही बूस्ट हुआ था लेकिन उसके बाद फॉल देखने को मिला है क्योंकि कंपनी का रिजल्ट कोई खास पेश नहीं हुआ। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.